यह उस समय की बात है जब धर्ती पर जंगलों में आज के मुकाबले कई गुना ज्यादा सकती साली और आदमखोर जानवर का जन्म हुआ था यह वो जानवर था जिसके आतंक से बड़े बड़े जानवर खौफ खाया करते थे बह जानवर था सेबर्तु टाइगर जिसका खास रूप से धर्ती पर जन्म बड़े बड़े जानवरों को मार गीराना था आज से लगभग 18 लाख साल पहले धर्ती पर साकाहारी जानवर जन्म लेने लगते हैं उस समय के सभी साकाहारी जानवर आज के जानवरों के मुकाबले कई गुना ज्यादा ताकतवर और बड़े होते थे उस समय के धर्ती पर का सबसे विशाल जानवर मैमत था जो बहुत ही सकति साली होता था जिसे मार गिराना दूसरे सिकारी जानवरों के लिए एक सपने के जैसा होता था साकाहारी जानवरों की संख्या इतनी बढ़ने लगी कि धर्ती के जंगल पेड पोधे बहुत तेजी से खत्म होने लगे ऐसे में एक खुंखार सिकारी सेबर्टुथ टाइगर का जन्म होता है सेबर्टुथ के आते ही इन विशाल साकारी जानवरों की संख्या में कमी होने लगती है और देखते ही देखते सेबर्टुथ टाइगर आज से लाखो साल पहले के जंगलों का राजा बन गया